Hello friends, welcome back to my channel Masaale Express. तो आज हम ब्रेड पकौड़ा बनाने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने सात से आठ आलू बॉईल किए हैं। अब हम उन्हें मैश कर लेंगे। आप हाथ से भी मैश कर सकते हैं। तो ऐसे ही मैंने सारे आलू को मैश कर लिया है। अब हम एक पैन लेंगे और उसमें ऑयल डालेंगे और उसे अच्छे से गर्म होने दें। अब ये गर्म हो गया तो हम इसमें ज़ीरा और हींग डाल देंगे और इसे अच्छे से भुनने दें। अब ये भुन गया है तो इसमें हम प्याज डाल देंगे और इन्हें भी अच्छे से भूनें जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अब ये थोड़ी भुन गई है तो अब हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर देंगे और फिर इन्हें भी अच्छे से फ्राई करेंगे। तो देखिए ये अच्छे से भुन गए हैं तो इसमें हम आलू डाल देंगे। और इन्हें अच्छे से मिक्स करें। अब हम मसाले डालेंगे तो मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है, थोड़ा सा धनिया डाला है, थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और फिर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये मिक्स हो गया तो अब हम इसे ठंडा होने रख देते हैं। अब हम बैटर बना लेते हैं तो उसके लिए मैंने दो कप बेसन लिया है, उसमें थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल दें और नमक डाल दें स्वाद अनुसार, थोड़ा सा धनिया डाल दें, थोड़ी सी हल्दी डाल दें और फिर इसे अच्छे से मिक्स करें। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे मिक्स करेंगे जिससे कि लम्स ना बने। ऐसे ही थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे मिक्स करेंगे जिससे कि अच्छा बैटर बने। तो ये हमारा बैटर अच्छे से बनकर तैयार है। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी रहनी चाहिए। अब मैंने चार से पाँच ब्रेड लिए हैं, आपको जितने बनाने आप उतने ले सकते हैं। हम दो तरह से बनाएँगे। तो फर्स्ट मेथड ये है कि हम पहले ब्रेड को कट कर लें तो हमने ऐसे ये कट कर लिया है। अब हम पिट्ठी को लेंगे और ब्रेड पर अच्छे से लगाएँगे। अब ये अच्छे से लग गई है तो अब हम इस पर ब्रेड लगा लेंगे और उसको अच्छे से प्रेस करेंगे। सेकंड मेथड ये है कि पहले हम एक ब्रेड लेंगे और उस पर पिट्ठी को अच्छे से लगाएँगे। तो ये अच्छे से लग गई है तो अब हम दूसरे ब्रेड को लगाएँगे और थोड़ा प्रेस करेंगे। अब हम इसे कट करेंगे। तो आपको जो मेथड सही लगे आप उससे बना सकते हैं। अब हमने तेल गरम होने रख दिया है। अब तेल गरम हो गया तो अब हम ब्रेड लेंगे और उसको बैटर में डालेंगे और अच्छे से कोट करेंगे। तो ये अच्छे से कोट कर लिया है तो अब हम इसको तेल में डाल देंगे और अच्छे से फ्राई करेंगे दोनों साइड से। अब ये एक साइड से हो गया तो अब हम इसको पलट देंगे जिससे कि ये दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक जाए। तो ये अच्छे से दोनों तरफ़ से सिक गया है तो अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो ऐसे ही सारे निकाल लें। तो तैयार है गर्मा गर्म ब्रेड पकौड़ा और देखिए कितने अच्छे से ये बनकर तैयार है। तो आप सबको कैसे लगी ब्रेड पकौड़े की रेसिपी? तो आप भी बनाएँ और सबको खिलाएँ, comment करके बताएँ और प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, share करें, comment करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें।